हम जनता को महगाई की मार अप सबजियों के रूप में भी देखने को मिल रही है अगर हम सबजियों में सबसे बेसिक सबजी प्यास टमाटर आलू की बात करें तो ये सबजियां भी इनके दाम आस्मान शू रहे हैं इस वक्त हम वाशी के APMC मारकेट में मौझूद हैं और आप मेरे इर्द गिर्द देख सकते हैं ये थोक बाजार है और यहां पर सबेरे हम आये हैं और आपको यहां के दिरिश्च दिखाना चाहेंगे यहाँ पर सीधे आप ये दिरिश्च देख सकते हैं और अब हम पता करने की कोशिश करेंगे कि क्या लगातार एक हफ़ते बीतने के बाद भी प्याज आलू इन सब के दाम कैसे हैं और हम यह पता लगाएंगे साथ में इस ग्राउन रिपोर्ट में कि किस तरीके से गिरावट में आई हैं सबजीयों के दामों में या नहीं क्योंकि सरकारी आकड़ों के अनुसार गिरावट देखने को मिली है तो हम यहां पर जमीनी हकीकत आपको बताने के लिए आए हैं सबसे पहले आप ये बताईए आलू की क्या कीमत चल रहे हैं इस वक्ति सब्सक्राइब कितना क्या कीमत चल रहा है कम से कम 50 रुपया अच्छा और यह भी जानेंगे क्या सरकार की दखल अंदाजी के बाद प्यास की कीमतों में क्यापिंग हुई है क्या रेट कम हुए है चाप्यमारी के विज़ेज और टॉक लिमिट के बादे में थोड़ा से उसक असर हो गया है तो जैसे यह बाहर देखने को मिल रहा है प्याज और आलू की रेट में कमी आई है आप लोगों के हिजाब से भी 10-20 रुपया फिलों के पीचे कमी आगई तो जैसे कि हम आपको इस ग्राउंड रिपोर्ट में समझाने की कोशिश कर रहे थे और हमारे इसी यह आपको हमने सांजा कर दिया कि किस तरीके से आप प्यास के दामों में गिरावट देखने को मिली है और इनका यह मानना है कि सरकार की दखल अंदाजी के बाद क्योंकि सरकार ने यह दावट किये थे कि उनकी दखल के बाद अब यहाँ पर प्यास के खीमत कम हो गई है औ कई सरकार अपने वादों पर खरी उत्री है कैमरे परसंट राज़ी शर्मा के साथ श्वयता वर्माई जानियों मुंबाई